नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel biology GK classes में। हम human reproductive system यानी कि मानव जनन तंत्र के विषय में अध्ययन कर रहे थे, जिसके अंतर्गत पीछे के वीडियो में हमने मानव जनन तंत्र को दो भागों में बांटा था, male reproductive system यानी कि नर जनन तंत्र और फीमेल reproductive system यानी कि मादा जनन तंत्र। Male reproductive system के अंतर्गत हमने वृषण कोश के विषय में पढ़ लिया था। वृषण कोश, वृषण, अधिवर्षण, प्रोस्टेट ग्रंथि, शुक्रवाहिनी और काउपर ग्रंथि के विषय में हमने डिटेल से अध्ययन कर लिया था। इन सभी के विषय में हमने पढ़ लिया था। इसके बाद में नर जनन तंत्र के अंतर्गत हमारे शुक्राशय और शिश्न ये दो टॉपिक और बच गए हैं। इसके बाद में हमारा नर जनन तंत्र टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आज इस वीडियो में हम शुक्राशय, शिश्न और शिश्न की जो आंतरिक संरचना है इनके विषय में आज इस वीडियो के अंतर्गत हम डिटेल से अध्ययन करेंगे। यह वीडियो 12th class के जो Biology के स्टूडेंट है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि 12th class की जो आरबीसी और Ncert की जो बुक है उन्हीं के अकॉर्डिंग ये टॉपिक तैयार किया गया है। इसके अलावा नीट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि नीट के सिलेबस में 12th class की जो Ncert की बुक है वो पूरी की पूरी समाहित की गई है, तो नीट के लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यानपूर्वक देखिए, और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला टॉपिक आता है वो है सहायक जनन ग्रंथियों के अंतर्गत शुक्राशय या जिसे हम seminal vesicle भी कहते हैं। कल हमने बात की थी कि जी ये जो वृषण पाया जाता है, इस वृषण से कुंडलित नलिका निकलती है जिसे हम अधिवर्षण कहते हैं, और इस अधिवर्षण से एक लंबी पतली नलिका निकलती है जो वक्षण नाल से होती हुई उदर गुहा में प्रवेश करती है, और उदर गुहा में जाकर के मूत्राशय के पास में ये शुक्राशय की छोटी जो वाहिनी होती है उससे आकर के मिल जाती है, और उससे मिलने के बाद ये संकलनीय वाहिनी या एजाकुलेटरी डक्ट का निर्माण करती है। तो ये जो लंबी नलिका है इसे तो हमने शुक्रवाहिनी कहा था, और यहाँ पर देखो ये आपको छोटी से आकार की संरचना दिखाई दे रही है जिसे मैंने रेड कलर में अभी बनाया है, इसे हम कहते हैं शुक्राशय या seminal vesicle. इसकी उत्पत्ति है वो मेसोडर्म से होती है। देखो जब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है तो उसमें तीन जनन स्तर बनते हैं, एक तो एक्टोडर्म, एक मेसोडर्म और एक होता है एंडोडर्म। तो इसमें से जो मेसोडर्म से शुक्राशय की उत्पत्ति होती है। नर में सामान्यतः संख्या की बात करें तो एक जोड़ी शुक्राशय वो नर में पाए जाते हैं, एक इस तरफ होता है और एक उस साइड में होता है। और ये दोनों जो मूत्र जनन नलिका है या जो मूत्राशय है उसके पास में स्थित होते हैं। तो इसकी स्थिति की हम बात करें तो नर में एक जोड़ी शुक्राशय मूत्र नलिका के पार्श्व में मूत्राशय के पास स्थित होते हैं। ये देखो मूत्र जनन नलिका है, इसके एक इस साइड में होता है एक उस साइड में होता है। इस तरफ यहाँ पर हम बना सकते हैं। तो ये दोनों ओर स्थित होते हैं, पार्श्व में और मूत्राशय के पास स्थित होते हैं। यह मादा की अंडवाहिनी के समजात होती है। तो मादा में जो अंडवाहिनी पाई जाती है, देखो मादा में हम स्ट्रक्चर की बात करें तो इस प्रकार की होती है। ये जो होती है यहाँ पर देखो, यहाँ पे अंडाशय उपस्थित होता है, इस तरफ भी। ये जो होती है ये होती है अंडवाहिनी, इसी के समजात होती है शुक्राशय, इसी के समजात होता है। शुक्राशय ग्रंथिल उपकला से निर्मित विशिष्ट संरचना होती है, यानी शुक्राशय की जो उपकला होती है, एपिथेलियम होती है, उसमें बहुत सारी ग्रंथियां पाई जाती है और जिसके द्वारा क्षारीय प्रकृति की दूधीय पीले रंग के तरल का स्रावण होता है और जिसे हम क्या कहते हैं, शुक्राशय तरल कहते हैं। यानी शुक्राशय जो होता है इसकी भित्ति के अंदर ग्रंथिल उपकला पाई जाती है और इस ग्रंथिल उपकला कोशिकाओं या ग्रंथिल उपकला के द्वारा क्षारीय प्रकृति की दूध या पीले रंग के तरल का सिक्रेशन होता है, स्रावण होता है और इस तरल को हम क्या कहते हैं, शुक्राशय तरल कहा जाता है। शुक्राशय तरल वीर्य का 60 से 80 प्रतिशत भाग बनाता है। देखो वीर्य में सबसे अधिक मात्रा में शुक्राशय तरल उपस्थित होता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछ लिया जाता है कि शुक्राशय तरल वीर्य का कितना प्रतिशत भाग बनाता है, तो 60 से 80 प्रतिशत भाग वीर्य का शुक्राशय तरल बनाता है। शुक्राशय तरल में फ्रक्टोज शर्करा, प्रोस्टाग्लैंडिनस, सेमिनोजेलिन प्रोटीन आदि पाए जाते हैं। तो जो शुक्राशय तरल होता है उसमें फ्रक्टोज शर्करा पाई जाती है, प्रोस्टाग्लैंडिनस पाया जाता है और सेमिनोजेलिन प्रोटीन है, ये सभी पदार्थ है वो शुक्राशय तरल में पाए जाते हैं। फ्रक्टोज जो होती है, फ्रक्टोज शर्करा, ये क्या करती है, शुक्राणु को एटीपी के रूप रूप में ऊर्जा प्रदान करती है। शुक्राणु को एटीपी के रूप में ऊर्जा प्रदान करती है। तो ये आगे वाला पॉइंट यही है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। फ्रक्टोज शर्करा शुक्राणुओं को गति हेतु एटीपी के रूप में ऊर्जा प्रदान करती है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि शुक्राणुओं को गति के लिए या शुक्राणुओं को एटीपी की ऊर्जा, एटीपी के रूप में ऊर्जा कौन प्रदान करता है, जो शुक्राशय तरल में पाए जाने वाली जो फ्रक्टोज शर्करा होती है ये शुक्राणुओं को गति हेतु एटीपी के रूप में ऊर्जा प्रदान करती है। शुक्राशय से एक छोटी नलिका निकलकर शुक्रवाहिनी की तुम्बिका में खुलती है। देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये रहा शुक्राशय, इससे एक नलिका निकलती है और इस नलिका से इधर से जो शुक्रवाहिनी, ये रही, ये रही शुक्रवाहिनी, ये इसी में आकर के मिलती है और मिलने के बाद ये क्या करती है, आगे एजाकुलेटरी डक्ट या संकलन वाहिनी का निर्माण करती है। तो शुक्राशय, शुक्राशय से एक छोटी नलिका निकल करके शुक्रवाहिनी की तुम्बिका यानी कि एम्पुला, जिसकी हमने कल बात की थी, एम्पुला में खुलती है और शिश्न की उत्तेजित अवस्था में संकलन के समय दोनों शुक्राशय संकुचित होकर के अपना स्राव मुक्त करते हैं। यहाँ से देखो ये हो गई शुक्रवाहिनी, ये आती है यहाँ seminal vesicle या जो शुक्राशय की छोटी वाहिनी है उससे मिल जाती है, मिलकर के ये निर्माण करती है किसका, जो एजाकुलेटरी डक्ट या जिसे हम संकलन वाहिनी कहते हैं उसका निर्माण करती है। और ये यहाँ से होती हुई मूत्र मार्ग में शिश्न के माध्यम से जनन छिद्र द्वारा बाहर खुलती है। जब शिश्न उत्तेजित अवस्था में होता है तो उस समय संकलन के समय जब वीर्य बाहर निकलता है उस समय दोनों शुक्राशय क्या हो जाते हैं, संकुचित अवस्था में आते हैं और अपना स्राव ये मूत्र जनन नलिका के अंदर छोड़ देते हैं और फिर इस मूत्र जनन नलिका के माध्यम से ये बाहर निकल जाता है। शुक्राशय तरल क्षारीय प्रकृति का होने के कारण यह योनि मार्ग की अम्लीयता को समाप्त कर शुक्राणुओं को सुरक्षा प्रदान करता है। देखो योनि मार्ग में लैक्टोज बेसिलस जो बैक्टीरिया होते हैं ये लैक्टोज एसिडिक नेचर का निर्माण करते हैं, वहाँ पर एसिडिक प्रकृति का निर्माण करते हैं। तो उस समय जब शुक्राणु योनि के अंदर प्रवेश करते हैं तो उस समय उनको नुकसान पहुंच सकता है। तो इससे बचाने के लिए जो शुक्राशय तरल होता है वो हम जानते हैं कि क्षारीय प्रकृति का होता है और ये योनि मार्ग की जो अम्लीयता है उसको समाप्त करके शुक्राणुओं को सुरक्षा प्रदान करता है। जब हम मादा जनन तंत्र पढ़ेंगे तो उस समय योनि के विषय में डिटेल से बात करेंगे। अब देखो नेक्स्ट है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये भी क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया जाता है कि फ्रक्टोज शर्करा का उपयोग बलात्कार के परीक्षण में किया जाता है। क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि बलात्कार बलात्कार के परीक्षण में किसका प्रयोग किया जाता है, तो फ्रक्टोज शर्करा का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि जो शुक्राशयी तरल होता है उसके अंदर फ्रक्टोज शर्करा पाई जाती है और उसी के आधार पर बलात्कार का परीक्षण किया जाता है। यहाँ पर आप इस स्ट्रक्चर को अच्छे से समझ ले समझ सकते हैं कि ये जो है दो संरचना आपको एक जोड़ी ये नजर आ रही हैं, ये होते हैं शुक्राशय, दोनों ओर पाए जाते हैं, मूत्र जनली मूत्र जनन नलिका के दोनों ओर उपस्थित होते हैं शुक्राशय। ये मूत्राशय होगा, मूत्राशय के नीचे की ओर उपस्थित होते हैं। ये वर्षण की हमने कल बात की थी और ये चारों ओर जो इसको कवर किए हुए रहता है ये होता है अधिवर्षण, और इससे एक नलिका निकलती है, ये नलिका आगे जाकर के जो शुक्रवाहिनी की छोटी नलिका में मिल जाती है, मिल करके यहाँ पर एजाकुलेटरी डक्ट का निर्माण करती है। और ये होगी प्रोस्टेट ग्रंथि, और यहाँ पर छोटी छोटी ग्रंथियाँ पाई जाती है जिसे कंद मूत्रपथ ग्रंथि या इसे काउपर ग्रंथि या बल्बो यूरिथ्रल ग्रंथि कहते हैं।
काउपर ग्रंथि के आगे का ये वाला भाग कहलाता है शिश्न, जो कि नलिकाकार भाग होता है। और इस शिश्न के आगे का ये जो फूला हुआ भाग आपको नजर आ रहा है इसे शिश्न मुंड या ग्लास penis कहते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है penis यानी कि शिश्न। यह एक संकुचन, संकुचनशील नली की संरचना होती है जो नर में मूत्र त्याग के साथ साथ वीर्य स्थानांतरण का कार्य करती है। यानी कि जो penis होता है ये नर में मूत्र त्याग के साथ साथ वीर्य स्थानांतरण का कार्य भी करती है। इस कारण ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब हम मादा की बात करते हैं तो मादा में जनन छिद्र और मूत्र त्याग का छिद्र होते हैं, ये अलग अलग पाए जाते हैं। जबकि नर की बात करें तो मूत्र त्याग और वीर्य स्थानांतरण का कार्य penis के द्वारा किया जाता है, एक ही छिद्र के द्वारा होता है। शिश्न को मूत्र जनन नलिका भी कहते हैं और इसका कारण हम जानते हैं कि ये मूत्र त्याग करने के साथ साथ जनन में भी भाग लेता है। शिश्न का अग्रभाग फूला हुआ होता है जिसे शिश्न मुंड या ग्लास penis कहते हैं। तो ये जो आगे वाला भाग होता है शिश्न का, ये फूला हुआ पाया जाता है और इस भाग को शिश्न मुंड या ग्लास penis कहते हैं। और इस शिश्न मुंड पर सीबेसियस ग्रंथियां यानी कि तेलीय ग्रंथियां एवं स्वेद ग्रंथियां पाई जाती हैं, जो कि पसीने का सिक्रेशन करती है, ये तेलीय पदार्थ का सिक्रेशन करती है। इसके अलावा इसके ऊपर बहुत सारे स्पर्श संवेदांग पाए जाते हैं जिन्हें थिग्मो रिसेप्टर कहा जाता है। और इसके ऊपर एक झिल्ली भी पाई जाती है जिसे अलग पेन से मैं बना देता हूँ। इसके ऊपर क्या होती है, एक गतिशील झिल्ली पाई जाती है जो कि आगे पीछे मूवमेंट करती है और इस झिल्ली को हम क्या कहते हैं, प्रीपुस झिल्ली कहा जाता है, प्रीपुस झिल्ली कहते हैं। और ये झिल्ली पीछे की ओर एक संयोजी ऊतक के द्वारा जुड़ी रहती है जिसे प्रीपुस फ्रेनुलम कहते हैं। इनके हम आगे अभी बात करेंगे। यहाँ पर हमने देखा कि जो शिश्न का अग्रभाग होता है वो फुला हुआ होता है जिसे हम शिश्न मुंड या ग्लास penis कहते हैं। और इस ग्लास penis पर सिबेसियस यानी कि तेलीय ग्रंथियां पाई जाती है और स्वेद ग्रंथियां पाई जाती है। इसके अलावा इस पर संवेदांग पाए जाते हैं जिन्हें थिग्मो रिसेप्टर कहा जाता है। और इसके ऊपर एक गतिशील झिल्ली पाई जाती है, आवरण पाया जाता है जिसे प्रीपुस झिल्ली कहा जाता है। ये प्रीपुस झिल्ली पीछे की ओर प्रीपुस फ्रेनुलम के द्वारा जुड़ी रहती है। शिश्न मुंड पर कुछ विशिष्ट प्रकार की स्पर्श संवेदांग पाए जाते हैं जिन्हें थिग्मो रिसेप्टर कहते हैं।
थिग्मोरिसेप्टर कहा जाता है। देखो सामान्यतः हम बात करें जो अस्थि में, जो शिश्न होता है इसमें कोई भी अस्थि नहीं पाई जाती है, अस्थि नहीं पाई जाती। लेकिन कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं, कुछ जैसे वहेल, चमगादड़ के शिश्न में बैकुलम नामक अस्थि पाई जाती है और इस प्रकार के शिश्न को ओवस penis कहा जाता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि वहेल और चमगादड़ ऐसे प्राणी होते हैं, ऐसे जंतु होते हैं जिनके शिश्न में बेकुलम नामक अस्थि पाई जाती है और इस प्रकार के शिश्न को ओवस penis कहा जाता है, जबकि सामान्यतः शिश्न में अस्थि नहीं पाई जाती है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर और है कि शिश्न का अग्रभाग सामान्यतः अशाखित होता है। तो सामान्य रूप से हम देखें तो शिश्न का जो आगे का भाग होता है अशाखित होता है, लेकिन ओपोसम और जो बेंडिकूट नामक जंतु होते हैं, ओपोसम और बेंडिकूट नामक जो जंतु होते हैं, इनमें शिश्न का जो आगे का भाग होता है वो द्विशाखित होता है, दो शाखाओं में विभक्त होता है। लेकिन सामान्य तो जो शिश्न होता है यह शाखित होता है, ओपोसम और बेंडिकूट में द्विशाखित होता है। शिश्न का अग्रभाग एक गतिशील आवरण यानी कि झिल्ली के द्वारा ढका रहता है। शिश्न का आगे का भाग है वो गतिशील आवरण या झिल्ली के द्वारा ढका रहता है। इस झिल्ली को हम प्रीपुस झिल्ली कहते हैं। प्रीपुस झिल्ली शिश्न के अधर सतह पर संयोजी ऊतक की पट्टिका के द्वारा जुड़ी रहती है। तो प्रीपुस झिल्ली होती है ये अधर सतह पर एक संयोजी ऊतक की बनी हुई पट्टिका के द्वारा जुड़ी रहती है और इस पट्टिका को हम कहते हैं फ्रेनुलम प्रीपुस कहा जाता है, फ्रेनुलम प्रीपुस कहते हैं। देखो आगे का ये वाला जो भाग है ये फुला हुआ भाग कहलाता है ग्लांस penis, और इसके ऊपर आपको देखो एक झिल्ली नजर आ रही है, इस झिल्ली को कहते हैं प्रीपुस झिल्ली, और ये प्रीपुस झिल्ली पीछे की ओर आकर के एक संयोजी ऊतक की पट्टिका के द्वारा जुड़ी रहती है जिसे फ्रेनुलम प्रीपुस कहते हैं। शिश्न की आंतरिक संरचना से स्पष्ट होता है कि शिश्न भीतर से दो प्रकार के तीन पेशीय रज्जुओं से बना होता है। तो दो प्रकार के होते हैं और ये संख्या में बात करें तो तीन पेशीय रज्जु पाए जाते हैं। दो प्रकार कौन से हैं? कॉर्पस स्पंजियोसम, जो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला जो भाग है ये कहलाता है अंदर से कॉर्पस स्पंजियोसम, और दूसरा जो बाहर आपको येलो येलो नजर आ रहा है इसे कहते हैं कॉर्पस केवर्नोसा, इसे कहा जाता है। अब इन दोनों के विषय में हम डिटेल से बात करते हैं। शिश्न के पृष्ठ भाग में कॉर्पस केवर्नोसा पाया जाता है, जबकि अधर भाग में कॉर्पस स्पोंजियोसम नामक पेशीय रज्जु पाया जाता है। तो पृष्ठ भाग में तो होता है कॉर्पस केवर्नोसा और अधर भाग में होता है कॉर्पस स्पंजियोसम। शिश्न मुंड वाला भाग केवल कार्पस स्पोंजियोसम का बना होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि शिश्न मुंड वाला जो भाग होता है ये केवल कार्पस स्पोंजियोसम का बना होता है। देखो इनकी जो शिश्न है इसकी आंतरिक जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर दे रखी है जिसमें हम इसे समझ सकते हैं। तो ये वाला जो नीचे वाला भाग आपको नजर आ रहा है ये पूरा भाग कहलाता है कॉर्पस स्पंजियोसम कहलाता है, जबकि कॉर्पस केवर्नोसा ये दो भागों में बटा होता है। ये बीच में एक पट पाया जाता है और इसे दो भागों में बांटता है कॉर्पस केवर्नोसा। तो ये जो उत्तक होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, लेकिन संख्या में बात करें तो तीन होते हैं। और ये आपको यहाँ पर जो छिद्र नजर आ, आ रहा है ये होता है यूरेथ्रा यानी कि मूत्र मार्ग, और बीच में ये जो लाइनिंग आपको नजर आ रही है इसे हम कहते हैं ट्रेबाकुली कहा जाता है। और बीच में ये दो भागों में जो केवर्नोसा को बांटता है इसे सेप्टम penis कहते हैं। और इनके मध्य में इन ट्रेबेकुली के कारण इनके मध्य में ब्लड साइनस यानी कि रक्त पात्र का निर्माण हो जाता है। और ये आपको रेड रेड जो नजर आ रही है बीच में, इन्हें हम कहते हैं ब्लड वेसल्स कहा जाता है। कॉर्पस स्पॉन्जियोसम शिश्न की संपूर्ण लंबाई में पाया जाता है, इस कारण इसे शिश्न का मुख्य या शिश्न का आधारीय भाग या शिश्न का संरचनात्मक भाग कहा जाता है। देखो अभी हमने पीछे देखा था, इस स्ट्रक्चर से आप समझ सकते हैं। तो कॉर्पस स्पॉन्जियोसम देखो ये पूरी लंबाई में यहाँ तक फैला हुआ है और इसी कारण से कॉर्पस स्पॉन्जियोसम को शिश्न का संरचनात्मक या आधारीय भाग या मुख्य भाग कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कॉर्पस केवर्नोसा सेप्टम penis नामक संयोजी ऊतक की पट्टिका द्वारा आपस में जुड़े हुए पाए जाते हैं। देखो अभी हमने इसे देखा था, ये वाला जो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या होता है, सेप्टम penis होता है, जो केवर्नोसा के दोनों भागों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। कार्पस स्पॉन्जियोसम में एक जोड़ी, जबकि कार्पस केवर्नोसा में दोनों भागों में एक एक रक्त एक एक रक्त वाहिनी पाई जाती है। देखो इसकी स्ट्रक्चर इस प्रकार से होती है। तो इसमें देखो एक एक दो दो भाग हैं तो दो पाई जाती है इसमें रक्तवाहिनी, और इसमें दो जोड़ी पाई जाती हैं। कार्पस स्पॉन्जियोसम में तो एक जोड़ी रक्तवाहिनी पाई जाती है, जबकि कार्पस केवर्नोसा में दोनों भागों में एक एक रक्तवाहिनी पाई जाती है। प्रत्येक रक्तवाहिनी ट्रेबेकुली नामक पेशीय तंतुओं की सहायता से घिरी हुई पाई जाती है। तो प्रत्येक जो रक्तवाहिनी की हम बात करें तो रक्तवाहिनी है वो ट्रेबेकुली नामक जो पेशीय तंतु होते हैं इनकी सहायता से घिरी हुई पाई जाती है। इस कारण से रक्तवाहिनियों के चारों ओर छोटे छोटे रक्त पात्र बन जाते हैं, जो कि अभी हमने पीछे स्ट्रक्चर में देखा था। देखो यहाँ पर ये जो आपको लाइनिंग नजर आ रही है ये क्या कहलाती है, ट्रेबेकुली पेशीय तंतु कहलाते हैं। और ये ट्रेबेकुली पेशीय तंतु के बनने के कारण ये जो जगह जगह पे यहाँ पे जो पात्र बने हुए हैं ये पात्र कहलाते हैं रक्त, रक्ताशय या ब्लड साइनस कहलाते हैं, रक्त के पात्र हो गए ये।
तो ट्रेबेकुली नामक पेशीय तंतुओं की सहायता से घिरी हुई रहती है और इस कारण से रक्त वाहिनियों के चारों ओर छोटे छोटे रक्त पात्र बन जाते हैं। सामान्य अवस्था में ट्रेबेकुली पेशीय तंतु संकुचित होते हैं। जब सामान्य अवस्था की बात करें तो उसमें ट्रेबेकुली पेशीय तंतु संकुचित अवस्था में पाए जाते हैं, जिससे रक्त पात्रों में रक्त दाब का मान अधिक होता है। रक्त पात्रों में रक्त दाब का मान अधिक होता है। रक्त रक्त पात्रों से रक्त वाहिनियों में चला जाता है जब दाब अधिक हो जाता है। जब दाब अधिक हो जाता है तो रक्त रक्त पात्रों से रक्त वाहिनियों में चला जाता है और रक्त पात्र रक्त से खाली हो जाते हैं। जो रक्त पात्र होते हैं ये रक्त से खाली हो जाते हैं और शिश्न छोटा व ढीला हो जाता है। लैंगिक कामोत्तेजना के समय, लैंगिक कामोत्तेजना के समय ट्रेबिकुली पेशिया, ट्रेबिकुली पेशीय तंतु शिथिल हो जाते हैं, जिससे रक्त पात्रों का आयतन बढ़ जाता है और रक्त दाब कम हो जाता है और इस कारण से रक्त रक्त वाहिनियों से निकल करके पात्रों में आ जाता है और शिश्न बड़ा व कठोर हो जाता है। देखो यहाँ पर इसको हम इस प्रकार से समझ सकते हैं, ये इसमें जगह जगह पर क्या हो जाते हैं, रक्त पात्र बन जाते हैं। तो जब इसके अंदर का दाब अधिक होता है तो उस समय ये यहाँ से रक्त निकल करके किसमें ज़्यादा चला जाता है, ब्लड वेसल्स में चला जाता है। लेकिन जब कामोत्तेजना होती है, लैंगिक जब संबंध बनाने की प्रक्रिया आती है, मैथुन की प्रक्रिया आती है, तो उस समय जो ट्रेबिकुली पेशियाँ होती हैं, ट्रेबिकुली पेशीय तंतु होते हैं, ये शिथिल हो जाते हैं और इनके शिथिल होने से जो रक्त पात्रों का आयतन है, यानी कि रक्त, यहाँ पर फिर से हम इसे बना देते हैं कि इस प्रकार से, देखो पीछे वाले स्ट्रक्चर में ही हम समझ लेते हैं, उसमें थोड़ा अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखो इसमें ये होते हैं रक्त पात्र। तो जब सामान्य अवस्था में बात करें तो ये ट्रेबिकुली जो होती हैं ये संकुचित अवस्था में पाई जाती है। उस समय यहाँ का जो रक्त दाब होता है वो अधिक होता है और यहाँ से रक्त निकल करके किस में चला जाता है, ब्लड वेसल्स में चला जाता है। लेकिन जब कामोत्तेजना या लैंगिक कामोत्तेजना होती है तो उस समय क्या होता है कि जो अंदर का आयतन होता है, इन पात्रों का आयतन बढ़ जाता है और पात्रों का आयतन बढ़ने से यहाँ पर जो दाब होता है वो कम हो जाता है। कम होने से ब्लड वेसल्स से ब्लड है वो निकल करके इन पात्रों में आ जाता है और पात्र भर जाते हैं और पात्रों के भर जाने के कारण शिश्न है वो कड़ा व कठोर हो जाता है, बड़ा व कठोर हो जाता है। इस प्रकार से शिश्न की जो क्रिया होती है, छोटा व बड़ा होने की वो क्रिया इस प्रकार से होती है। तो हमने penis के विषय में डिटेल से बात कर ली है कि इसमें सामान्यतः बात करें तो दो प्रकार के पेशी ऊतकों से बना होता है, रज्जुओं से बना होता है, एक तो कॉर्पोरा केवर्नोसा और एक होता है कॉर्पस स्पोंजियोसम। कॉर्पस स्पोंजियोसम ये वाले आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये होता है यूरेथ्रा, जहाँ से मूत्र का त्याग किया जाता है, और ये बीच में पाई जाती है आपकी आर्टरी या ब्लड वेसल्स हम कह सकते हैं, और ऊपर की ओर डोर्सल ब्लड वेसल्स पाए जाते हैं। तो ये होती है सामान्यतः penis की संरचना। हमने आज इस वीडियो में शुक्राशय के विषय में पढ़ा है।
और penis के विषय में डिटेल से अध्ययन किया है और इसके द्वारा हमने कंप्लीट जो जन, नर जनन तंत्र है उसके विषय में अध्ययन कर लिया है। यदि आपको ये वीडियो हैं अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कंप्लीट नोट्स हैं जो आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप मेरा टेलीग्राम ऐप है बायोलॉजी जी के क्लासेज, उसको ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर अलग अलग जैसे साइकोलॉजी के नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, बायोलॉजी के जितने भी टॉपिक हैं उनके नोट्स प्राप्त कर सकते हैं और इसके अलावा करंट अफेयर्स के नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।